तो आज मैं आप लोग से कुछ बात करने वाला हूं कि आर यू गोइंग फॉर गेट एक्जाम और नॉट तो मैं भी लगभग रात का 1145 हुआ है और मैं रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर रहा हूं तो कुछ दिर में रिकॉर्ड होका और आज ही रात को आपको प्राय करेंगे कि कि आज ही रात को आपको मिल जाए ठीक है तो आज 16 दिसंबर है और 1145 है थोड़े दिर मैं 17 दिसंबर लगने वाला है तो जैस में आफिस में कुछ कान में इप्ता रहा था तो मैं को लगा कि मैं को एक जगा क्लिक किया कि चल आप लोग उसे बात कर लेता हूं कि अभी सब कुछ लोग ऐसे बैठे होंगे पाने बैठे होंगे कुछ लोग बैठे होंगे कुछ लोग अपने प्रोसेस में होंगे कुछ लोग रिविजन कर रहे होंगे कुछ लोग टेस्सिज दे रहे होंगे कुछ लोग अपनी जिन्दगी को जी रहे होंगे कुछ लोग फोन पे ल देख रहे होंगे कुछ लोग यूटूब में म्यूजिक सुन रहे होंगे कुछ लोग यूटूब में डांस वाला देख रहे होंगे इस समय की बात कर रहा हूं कुछ लोग यूटूब में टेकनिकल कंटेंड भी देख रहे होंगे कुछ लोग अपनी सीड बना रहे होंगे क बैट के लगा हुआ है सुबह से और अभी रात के 11.45 हो रहा है और वो लगा हुआ है पढ़ने में तो ऐसे लोग कम है तो सकसेस की गैरेंटी भी तो कम है तो उचके देखो ना अगर पूरी दुनिया अलग-अलग टाइप के काम कर रही है जिसमें रिजल्ट आने की पॉसिबिलिटी नहीं है तो रिजल्ट आएगा कैसे है और उसके बाद सुबह उटके यह सोचना कि मैं कर नहीं सकता हूं मैं ऐसे एक्जाम के लिए बना नहीं x2 आप खुद से क्रेट करते हो तो यू औहुडर क्रेटर और इस नेगटी फॉर्ट तो बहुत सारे लोग नेगटी फॉर्ट के खुद क्रेटर होते हैं क्योंकि वह अपनी जिंदगी के पूरे टाइम को अपने अपने जो रूटीन लाइफ ही उस टाइम को इस तरीके से वेच करते कि उनको लगी नहीं पाता कि मैं अच्छा कड़ पाऊंगा आप सोचो ना इतने बचे बहुत सारे लोग होंगे comment box में बताना आप लोग क्या कर रहे हो करके अभी video आनहीं वाला है तो आप comment box में बताना कि yes मैं ये कर रहा थै yes I am doing this दो दिन से सो यह नहीं होंगे तो स्टूर्इज के सा पूरी स्ट्ट कंदूंटी है पूरिए वराइटी आ रीजन के सा shirt है बतबंब यह भी टॉफ है कैटिगरी की बात कर रहा हूं मोर देन हंडेट कैटिगरी में लोग है इस समय में सबको पता है कि दिसंबर इस गोई इस अधर दिसंबर निकल के 16 दिसंबर जाने वाला 17 दिसंबर कल से स्टार्ट हो रहा है और 30 31 वाला तो ऐसी चला जाता है तो अब आपको पता है कि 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 आपका जो टाइम है वह ऐसी ही निकलते जाता है तुम्हें जब क्रहें तक लिए पाट तक लगा होगा रिजन कर रहा होगा अपने आपको मोटिवेट कर रहा होगा कल सूबह के लिए कुछ लोग सोने चले गए होंगे जो कि कल सुबह उठेंगे जिस वीडियो को मॉर्निंग में देखेंगे वो जो कम कैटिगरी के जो लोग है जो जिसमें कोई कम लोग आते हैं बहुत ही कम लोग है उनके चांसे हमेशा बैटर होंगे कुछ इंटेलिजेंट लोग होते हैं जो जिन्दगी को जीते जीते भी इस इस माहोल में अच्छा कर पाते हैं वो बड़े गिंती के गिंती के लोग होते हैं बट मेरा मेरा में चीज क्या है मेरा में चीज यह है कि मैं आपको हमेशा मोटिवेट कर सकूँ सही डारेक्शन में आपके बता सकूँ कि यह टाइम आपके जिन्दगी में फिर वापस कभी नहीं आएगा यह 2020 है ना यह आपके जिन्दगी में वापस कभी नहीं आएगा अग आपने जिंदिगी के सबसे important time को कैसे spend कर रहे हो ये आपके आने वाले आपके आने वाली जिंदिगी इसको decide करेंगे हमरे इसका मतलब यह हुआ कि यह जो last के आपके जो 45 days आप अभी अपने जिंदिगी का कैसा plan कर रहे हो सकता है ये आने वाले 45 साल decide करें ये 45 days सोचो ये 45 days versus 45 years आपका future जो है अगला आने वाला जो आपका future है 45 years का ये 45 days decide भी कर सकते हैं कई लोग इन बातों को मानना नहीं चाहते हैं इस बातों को believe नहीं करना चाहते हैं उनको लगता है जिन्दगी एक बार मिलेगी ना दोबारा पढ़ जाएगा अगर आप इसको avoid कर सको क्या फ़क पढ़ जाएगा अगर आप trailer ना देखरे हूं क्या इफ़क पढ़ जाएगा netflix में किसी series को नहीं देख रेहों क्या फ़क पढ़ जाएगा अगर आप एक novel को 45 days तक नहीं पढ़ रुतék क्या एक पर जाएगा कि आप एक अच्छी मूवी को अभी आप इग्नोर करना चाहिए आपको आप एक मूवी को देखना चाहते हो रोग दे यार 45 डेस के बाद देख ले ले तो मैं बोल रहो हो कि जिंदगी में बहुत सारे लोग अपने टाइम को अलग-अलग टाइम क्यों ज़्यादा आपके failure की probability बढ़ती है इसका मतलब है कि success की probability उन सब के लिए ज़्यादा है जो लगे पड़े है आर लगे पड़े है सुबह से लगे पड़े है टेबल पर बैठे हुए है पढ़ रहे है अपना अपनी जो अपनी कॉपी में रब कॉपी में अपना revision कर रहे है टेज सीज दे रहे हैं अपने seat वगेरे लगा रहे हैं कोशन में अपलाई कर रहे हैं इनके probability success की probability बहुत जादा है किनकी probability बहुत कम है probability उन सब लोग की कम है जो chat में involved है जो इस्टा में अपनी photo को ही चार बार देख रहे हैं जो सुबह upload किये थे उस photo को फिर से देख रहे ह इतने likes हुए है अपने ही चीज़ों को देख रहे हैं लोग की profile विजिट कर रहे हैं YouTube में trailer देख रहे है YouTube में video देख रहे है घंटों लगे हुए मोबाइल को लगे हुए हाय होलो करते हुए जबकि दो तिन घंटे पहले इससे बात भी कर रहा हूं कि कई लोग तो सुबह से लेकि कई लोग तो मोबाइल अगर अगर कोई एकती एनालीसिस करें तो अपनी future को लिख सकता है अगर आप लास्ट के 15 दिन में 1 दिसमबर से बात करते हैं 1 दिसमबर से लेकि 15 16 दिसमबर तक अपना मोबाइल का यूज देखना और सही में देखना कि उसका कितना percentage utilization में था और उस average जब आपको पता चल जायागा तो फिर आप ये सोचना कि मैं कितना utilize किया इस social media को अपने growth के लिए आने वाले जो 45 साले मेरे जिन्दगी के 10-45 साल जो हो सकते हैं इन 45 दिन में मैं अपनी story किस direction में create कर रहा था तो क्यों हम किसी को blame करते हम तो हमारी story के खुद creator है हम जैसी story चाहेंगे वैसी story बनते जाएगी हम जैसा respond करेंगे situation को वही story हमारे जिन्दगी की होगी अगर आपको लगता है कि sir में को अच्छे से बताए कि मैं बहुत अच्छा नहीं कर पाऊंगा अगर आपको लगता है कि sir में को confirm पताए कि मैं बहुत अच्छा नहीं कर पाऊंगा कभी अपने parents को बड़े ध्यान से देखना और सभी के पैरेंट्स ऐसे नहीं होंगे कि बहुत मल्टीनेशनल कंपनी में अच्छी जगा पे लाखों रुपे कमाते होंगे बहुत मिडिल क्लास फेमिली धिरे धिरे आगे बढ़ती है थोड़ा सा देखने की कोसिस करना सोचने की कोसिस करना कि वो भी स्ट्रगल करते हुए आगे बढ़ रहे हो और आप तो वो स्ट्रगल करना ही नहीं चाहते हो और आप स्ट्रगल को ब्लेम का नाम देते हो कि मैं कर नहीं पाऊंगा तो आप अपने पापा से मम्मी से पुछो ना कि क्या वो लोग कोई बहुत भेंकर, इंटेलिजेंट या एकड़म रैंकर थे क्या, वो भी तो नॉमल लोग थे, नॉमल जिन्दगी जीते जीते तक आपको एक अच्छा है जो किसन दे रहे हैं क्यों नहीं आप इन चीज़ों का अंडेस्टेंड कर पाते हो कि क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि ब्रेक अप कर लो लेकिन वेट तो किया जा सकता है आपके सुनहरे जिंदिगी के अनमोल जो टाइम आने वाला है उसके लिए क्या इतना कंप्रोमाइस नहीं हो सकता है इसलिए मैं बोला कि आर यू गोइंग फॉर गेट एक्जाम और नॉट सिप कमेंट बॉक्स में वो लोग लिखेंगे यस सर वी आर गोइंग फॉर दा गेट एक्जाम सिप वो लोग जो सच में मैंटल इस्टेबिलिटी के साथ गेट का एक्जाम देना चाह रहे है बाकी लोग नहीं लिखेंगे क्यों क्योंकि यह आपके जिन्दिकी का सबसे वन अप दे इंपॉर्टन टाइम है और बहुत सारे लोग इसको वेस्ट कर रहे हैं बहुत सरे लोग इसको वेस्ट कर रहे हर एक इक टाइम कीमती है कितने बार मैं ट्राइ करता हूँ आपको मॉटिवेट excit कर सकूझ आपको पकल कर सकूझ आपको रख सकूझ किया chefकरना है 1980 करना है प्लान के साथ study करना है वाइ नौट तो ये जो फील है मेरा अच्छा करने का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पता इस सेम टाइम में लाखों लोग को लगता है कि मैं अच्छा नहीं कर पाऊंगा यस कोई बात ही नहीं हमको भी लगता था अपनी जमाने में इस सेम टाइम में लाखों लोग को लगता है कि मैं टेस्ट तो दिया नहीं अभी तक रिविजन तो किया नहीं चार सब्जेट बचे मैं कैसे अच्छा कर पाऊंगा तो मैं बोल रहा हूँ ये जो जितने लाखों लोग है उन में से करता है बहुत अच्छा तो भी आपको एक्जाम एक अच्छी लर्निंग देखे जाएगा इस गेट एक्जाम में क्या होनी जा रहा है ये मैटर नहीं करता है मैटर ये करता है कि आप अपने जिन्दगी का बेस्ट इंपुट दिये की नहीं अधवाईस आपकी लाइफ जो है वो यूजलेस है यार जो अपने पैरेंट्स एक मिडिल क्लास फैमिली जो आप इतना यहां तक बढ़ा की है पता है एक एक बच्छे को पालना बेटा है वे बेटी हो बच्छे को पालना अपने आप में बहुत बड़ी बात है बहुत प्राब्लम नहीं होने देना ये फील नहीं करवाने देना कि हमारे पास कुछ नहीं है जो आप क्लास वन क्लास टू में होते होते तो आपके लिए पूरे तरीके से डेडिकेट होना ये सब करके आप यहां तक पहुचे हो और आप इंस्टा में लोग के दूसरे के प्रोफाइल देख रहे हो आप फेस्बूख में जाके देख रहे हो किसके कितने लाइक है आप लगे हुए घंटों से फोन पे लगे हुए कॉसिप में लगे हुए बॉइफरेंट के साथ गल्फरेंट के साथ आप यूटूब में कोई कॉमेडी चीज जो है वो देख रहे हुआ फेस्बुक में डिफरेंट टैप के वीडियो देख रहे हुआ तो आप यार क्या चाहते हो बताओ फिर आपकी स्टोरी तो आप लिखना चालू कर चुके पहला पन्ना आपका स्टार्ट हो चुका है वो ब्लैंक नहीं है उसमें आप लिखना चालू कर चुके हो आप लिखना चालू कर चुके हो कि मैं एक नेगेटिव एटिट्यूट का परसन हूँ मैं अपने जिन्दगी को ऐसे ही negative attitude के साथ आगे केरी करूँगा या आप अपने स्टोरी लिखना चालूगा चुक्या और में को लगता है कि कोई में को जानने वाला को स्टुवेंट से जो में को जानता है में को समझता है में को understand करता है वो ऐसा कैसे हो सकता है वो कैसे ऐसा हो सकता है पता है हमको की बाकी चीज़ों की feeling बड़ी strong है जो study की feeling नहीं होगी हो सकता है दूसरे चीज़ों की feeling बड़ी strong है but compromise एक नाम की चीज़ सुने हो yes sir we are ready for the compromise yes sir we are ready for the compromise सुने हो compromise word सुने होंगे यार क्या आपका भी implement कियो क्या कभी implement कियो तो implement करना अपने आप में बड़ी बात है एक बार implement करके तो देखो अपने आप को 45 days के लिए पूरे तरीके से कुर्बान कर दो रिजल जो भी होगा पता है यह एक processor है सबूस करो यह एक processor यह आपके पास system यह processor है ठीक है यह आप input डाले यह processor है आपके पास पता आपके पास जितना आप input जितना आप effort लगाओगे processor का result good result ही होगा good result का मतलब आपके exam का result ही नहीं होता है अगर आपका best input है आपके पास best input के साथ अगर आप किसी जगा पे डाल जो input यह जो 45 days है अपने जिन्दगी के best 45 days निकालो नहीं है यार क्या problem है आपको अपने आपको एक बार कुरुबान करके तो देखो result जो भी होगा आपका जो इस जगा से जब आप गुजरोगे आप एक अच्छे इंसान एक अच्छे positive attitude के person बन चुके होंगे पर आपको ये एक positivity के साथ आप जाओगे और result अगर आप अच्छा convert कर लिए तो ये तो प्लस पे प्लस हो गया मैं तो बात ही नहीं कर रहा हूँ लेकिन आपको कभी गम नहीं होना चीए आपको कभी गम नहीं होना चीए अब ही कई लोग बोल रहूंगे कि सर पढ़ने में मन नहीं लग रहा है क्यों सर मेरा कली on क्यों सर मैं कली किसी को propose क्या अब मैं wait कर रहा हूं सर क्यों कब हाँ बोलेगी या बोलेगा अरे जिंदगी के इस age जी में इसो होते रहता है लोगों को नेन नहीं आती है Sydney Break-Up होने के बाद लोको नेन आना रहता नॉर्मल सी चीज है इसमें कुछ भी abnormal नहीं है थार नॉर्मल नहीं है कि नॉर्मल सी चीज है कि होते आएगा इस time को बहुत मिस करोगे हर वेक्ति जिन्दगी में ना सिर्फ time को मिस करता है जो time उसके पास से चला गया क्योंकि time की किमत ना आसान नहीं ही बताना सब लोग इस time को ना मिस करते मैं चाहता हूं कि आप अपने जिन्दगी के best 45 days निकाले पूरे तरीके से best input देने की कोसिस करे result positive होगा बोल रहा हूं और result positive का मतलब में भी एक scorecard के form में अच्छा दिख जाए या हो सकता है scorecard के form में अच्छा ना हो जाए लेकिन आपकी जिन्दगी में ये 45 days एक important role play करेंगे आपको एक positive इनसान एक positive dedication के साथ एक best input एक effort देने वाला person बना देंगे और यही त attitude में लोगों में जानना चाहता हूं कि ये attitude है तो देखते कितने लोग बोलते comment section में कि yes we are going for gate exam sir we are ready for the compromise important है कभी अपने आपको कभी compromise में डाल के रखे रहो समझे हो ना अब एक बार वो टेस्ट कोसिस करो कि compromise में कैसे effort होता है वो टेस्ट तो लेने की कोसिस करो बहुत सारे लोग टेस्तलेश है पता है वो बेस्ट इन्पुट वो पागलपन व टेस्ट हीने उनके पास जब उनके पास वो टेस्ट हीनी तो वो result को देखने की possibility अपनी minimum कर देते हैं फिर दूसरे को देख के clipping करते रहते हुश समझ रही नहीं पाते वह टेस्ट तो कभी देखे ही नह यह जो टेस्ट हैना आपकी पास best effort का best input का कभी लेके देखना अच्छा फील होगा सच मैं अच्छा फील होगा एक जस्प में को लगा कि यार यह आपकी जिन्दिगी की important time चल रहा है क्यों ना इस important time को मैं थोड़ा सा और बात कर लूँ तो मैं ज्यादा time नहीं ले रहा हूं क्या वो proud feel देना नहीं चाहते हो क्या parents की eyes में देखने के बाद क्या उस pain को आप नहीं देख पाते हो क्या मैं आपको इतना motivate नहीं कर पाता हूं कि मैं आपको उस गलत जगा से उठा के उस table पर रख पाऊं तो यह फिर मेरा failure है और में को fail होना पसंद नहीं है ठीक है चलो अपनी preparation करते रहिए और पूरे डेडी के सेंगे साथ 45 days आपकी जिन्दगी के best होना चाहिए ठीक है ओके thank you love you all